Hello dosto, Maths with Arun में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं परसेंटेज चैप्टर से चीनी के मूल्य में या भाव में वृद्धि या कमी वाले क्वेश्चंस या उनका वास्तविक मूल्य या नया मूल्य ज्ञात करने वाले क्वेश्चंस को हम डिस्कस करने वाले हैं। यदि दोस्तों आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए और बेल आइकन पर बटन दबाना ना भूलिए। तो आइए दोस्तों हम शुरू करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों क्वेश्चन है, चीनी के भाव में 20% की कमी हो जाने के कारण एक महिला 360 रुपए में 3 केजी चीनी अधिक खरीद सकती है, तो चीनी का वास्तविक मूल्य ज्ञात करो। हमें क्या कहा गया है कि चीनी के भाव में 20% की कमी हो गई, यानी कि 20% बराबर कितना होता है, हम लिख सकते हैं 20%, तो 20 बटे परसेंटेज को हटाएंगे तो बटे में 100 और इसको सोल्व करेंगे तो हो जाएगा एक बटे पाँच। तो कमी हो रही है, यानी कि 5 के ऊपर 1 की कमी हो रही है। तो हमारा क्या होगा प्राइस और, तो हम यहाँ लिख लेंगे ओल्ड और न्यू, क्योंकि ओल्ड हमारा कितना था, पहले 5 था, क्या था प्राइस, प्राइस यहाँ पर प्राइस लिख लेंगे हम और यहाँ पर क्वांटिटी को हम लिख लेंगे। अगर हमारा पहले प्राइस ओल्ड पुराना 5 था तो कमी होने के बाद नया क्या हो जाएगा, एक कम हुआ, 5 के ऊपर एक कम हुआ, तो यहाँ पर हम लिख लेंगे 4 का। लेकिन दोस्तों यदि अगर हम प्राइस के रेशियो को पलट देते हैं तो हमारे पास क्वांटिटी का रेशियो निकल कर आ जाता है। तो अगर हम यहाँ पर 4 को अगर हम यहाँ पर लिखेंगे और 5 को यहाँ पर लिखेंगे तो हमारे पास एक क्वांटिटी का रेशियो निकल कर आ गया। दोस्तों यहाँ पर हमने इस रेशियो को क्यों पलटा है उसको भी मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए कोई वस्तु पहले उसका प्राइस 5 रुपए था, तो 5 रुपए के हिसाब से 4 वस्तुएं अगर आप खरीदते हो तो कितने रुपए, कितने रुपए हो जाएंगे, 5 इंटू चार करोगे तो 20 रुपए हो जाएंगे। लेकिन अगर उसके प्राइस में 20% की कमी होने से वो प्राइस अब हमारी हो गई 4 और उसका क्वांटिटी बढ़ गई, यानी कि अब ज़्यादा खरीद रहे हैं। तो अगर आप 20 रुपए में अब कितने खरीद पाएंगे, 4 इंटू पाँच करेंगे तो 20 में, तो पहले वो 5 रुपए के हिसाब से 4 खरीद रहा था, अब वो 4 रुपए में कितनी खरीद, 4 रुपए के हिसाब से 20 रुपए में कितनी खरीद रहा है, 5 खरीद रहा है। तो ये इस वजह से हमने यहाँ पर क्वांटिटी का रेशियो हम पलट देते हैं। तो अब हम यहाँ पर देखते हैं कि पहले हम चार खरीद रहे थे और अब हम खरीद रहे हैं पांच। लेकिन हमें क्वेश्चंस में कहा गया है कि वो महिला तीन सौ साठ रुपए में तीन केजी चीनी अधिक खरीदती, यानी कि यहाँ से यहाँ तक हमारी क्वांटिटी एक की वृद्धि हुई, लेकिन क्वेश्चंस में हमें तीन की वृद्धि बताया, तो एक बराबर कितना है तीन। तो हम यहाँ से निकाल सकते हैं टोटल क्वांटिटी, यानी कि अगर चार में अगर हम तीन का इंटू करेंगे तो चार त्रि बारह, यानी कि पहले वो बारह खरीदती थी और अगर हम पांच में अगर तीन का इंटू करेंगे तो अब वो नया कितना खरीदती है पंद्रह, यानी कि अब वो पंद्रह खरीदती है। तो हमसे क्या पूछा गया है, तो चीनी का वास्तविक मूल्य ज्ञात करो, यानी कि वास्तविक मूल्य यानी कि पुराना मूल्य के हमसे पूछा है। तो तीन सौ साठ में अगर हम तीन सौ साठ में अगर बारह से डिवाइड करेंगे तो बारह से कटेगा बारह तिया छत्तीस, यानी कि तीस रुपए प्रति केजी उसका मूल्य था। लेकिन अगर हमसे पूछता है कि नया मूल्य ज्ञात करो तो नया कितना है, नया आप अपन कितने खरीद रहे हैं, पंद्रह खरीद रहे हैं, तो तीन सौ साठ बटे पंद्रह करेंगे तो इसको हम सोल्व करते हैं, पंद्रह दूना तीस, छह बचेगा पंद्रह चौक साठ, यानी कि अब वो चौबीस रुपए प्रति केजी के हिसाब से खरीदता है। तो दोस्तों ये इसका आंसर होगा, इसका आंसर होगा तीस रुपए, तीस रुपए प्रति केजी। ये हमसे पूछा उसका वास्तविक मूल्य ही इसका आंसर होगा। तो आइए दोस्तों इसी क्वेश्चंस को हम एक बार और समझते हैं। हमें क्वेश्चंस में कहा गया है चीनी के भाव में 20% की कमी हो जाने के कारण, तो हमने 20% को सोल्व हो गया, परसेंटेज को हटाएंगे तो बटे में सौ, एक बटा पाँच, दो से कटेगा दस, पांच बार तो एक बटा पाँच हो जाएगा। यानी कि पहले हम पांच रुपए के हिसाब से खरीदते थे, तो अब कमी होने से कितना हो गया चार, यानी कि हमने प्राइस का रेशियो बना दिया पांच रेशियो चार का। लेकिन हमसे कहा गया है कि तीन सौ साठ रुपए में तीन केजी चीनी अधिक खरीद सकता है, तो हमने यहाँ पर क्या किया, क्वांटिटी के रेशियो को पलट दिया, क्योंकि दोस्तों क्वांटिटी का रेशियो इसलिए पलटा है कि हमारा रेशियो बराबर हो जाए, यानी कि वह पहले पांच रुपए के हिसाब से चार वस्तुएं खरीदता है तो टोटल बीस रुपए होते हैं, लेकिन उसमें फिर भी कहा गया बीस रुपए में वो अब चार के हिसाब से कितना करेगा तो पांच बन जाएगा यहाँ पर। तो वो अब पहले वो उसका प्राइस पांच रुपए था, अब हो गया चार रुपए। पहले वो चार वस्तुएं खरीदता था, अब हो गया वो पांच वस्तुएं खरीदता है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो भी हम इन संख्या का इंटू करेंगे आपस में, पांच इंटू चार या चार इंटू पांच करेंगे तो ये बराबर होना चाहिए। लेकिन हमारी क्वांटिटी का रेशियो देखा तो चार रेशियो पांच, यानी पहले वो चार खरीद रहा था, अब वो पांच खरीद रहा है, लेकिन वो तीन केजी चीनी अधिक खरीद रहा है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक हमारा एक का डिफरेंस आया है, लेकिन एक के बराबर वो तीन की बोल रहा है। तो यहाँ पर चार इंटू तीन करेंगे, यानी कि पहले बारह खरीद रहा था और अगर यहाँ पांच में तीन का इंटू करेंगे तो अब वो पंद्रह खरीद रहा है। तो हमसे पूछा है कि चीनी का वास्तविक मूल्य ज्ञात करो, यानी कि तीन सौ साठ में वास्तविक मूल्य के पूछा तो बारह से डिवाइड करेंगे, बारह तिया छत्तीस, तीस रुपए प्रति केजी। और अगर हमसे पूछता है कि नया मूल्य ज्ञात करो तो नया कितना खरीद रहा है, वो पंद्रह खरीद रहा है, तो तीन सौ साठ बटे पंद्रह करेंगे तो उसका मूल्य हो जाएगा चौबीस रुपए प्रति केजी। यही इसका आंसर होगा। तो आइए दोस्तों इसी टाइप से हम एक नेक्स्ट क्वेश्चन को और समझते हैं। हमें क्वेश्चंस में कहा गया है चावल के मूल्य में सोलह से दो बटा तीन परसेंट की वृद्धि हो जाने के कारण एक व्यक्ति चार सौ अस्सी रुपए में चार केजी चावल कम खरीद पाता है, तो चावल का नया मूल्य ज्ञात करो। यानी कि सोलह सही दो बटा तीन परसेंट कितना होता है दोस्तों, तो ये होता है एक बटा छः। लेकिन क्या कहा, वृद्धि हो जाने के कारण, तो यहाँ पर क्या हो रही, वृद्धि हो रही, इसलिए हमने इस तरह से तीर का चिन्ह बना लिया। यानी कि हम यहाँ लिख सकते हैं ओल्ड और न्यू, और यहाँ पर हम लिख लेंगे प्राइस, और यहाँ पर हम लिखेंगे क्वांटिटी। यानी कि पहले वो छः खरीद रहा था तो छः रुपए के हिसाब से खरीद रहा था, तो अब प्राइस में वृद्धि हो जाने के कारण अब कितना हो गया, छः के ऊपर एक की वृद्धि हुई, यानी कि सात की वृद्धि हो गई। और मैंने बताया था दोस्तों अगर हम प्राइस के रेशियो को पलट देते हैं या उल्टा कर देते हैं तो हमारे पास क्वांटिटी का रेशियो निकल कर आ जाता है। तो यहाँ पर हम सात को यहाँ पर लिख लेंगे और छः को हम यहाँ पर लिख लेंगे, क्योंकि दोस्तों इस ऐसा हमने इसलिए किया क्योंकि उसका व्यक्ति चार सौ अस्सी रुपये में ही खरीद रहा है, लेकिन वो क्वांटिटी की संख्या वृद्धि हो रही है या कम हो रही है वो इस रेशियो के ऊपर डिपेंड करता है। यानी कि पहले उसका प्राइस छः रुपये था तो सात वस्तुएं खरीद सकता था, और अब उसका प्राइस सात रुपए है तो अब वो छह वस्तु ही खरीद सकता है। यानी कि इनका प्राइस हमारा बराबर कर लिया, इनका टोटल मूल्य हमने बराबर कर लिया। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि अब यहाँ पर कितने की कमी या वृद्धि हुई। तो पहले वो सात खरीद रहा था और अब कितना खरीद रहा है, वो छह खरीद रहा है, यानी कि एक की कमी हुई। लेकिन हमसे कहा गया क्वेश्चन में कि चार सौ अस्सी रुपए में चार केजी चावल कम खरीदता है, यानी कि एक के बराबर उसने दिया है चार। तो हमसे तो यहाँ पर अगर सात में इंटू चार का करेंगे तो पहले वो सात चौक अट्ठाईस, यानी कि पहले वो अट्ठाईस खरीद रहा था, तो अब कितना खरीद रहा है, छह में चार का इंटू करेंगे तो छह चौक चौबीस, यानी कि अब वो कितना खरीद रहा है, चौबीस ही खरीद रहा है। तो दोस्तों यहाँ से हमें पता चल गया होगा कि वो चार के जी चावल कम खरीद रहा है, यानी पहले अट्ठाईस खरीद रहा था और अब चौबीस खरीद रहा था, यानी कि यहाँ से यहाँ का डिफरेंस भी चार आ रहा है, यानी कि हम हमने क्वेश्चंस को बिल्कुल सही सॉल्व कर रहे हैं। तो हमसे क्या पूछा कि चावल का नया मूल्य ज्ञात करो। नया मूल्य के पूछा तो अगर हम चार सौ अस्सी में चौबीस से डिवाइड करेंगे तो चौबीस दूना अड़तालीस जीरो, यानी कि बीस रुपए प्रति केजी के हिसाब से वो अब खरीदता है, यही इसका आंसर होगा। लेकिन दोस्तों यदि अगर हमसे पूछ लेता कि उसका ओल्ड मूल्य ज्ञात करो तो यहाँ पर हम 480 में 480 के में पुराने के हिसाब से कितने क्वांटिटी खरीद रहा था, 28, तो यहाँ पर हम 28 लिख लेंगे और इसको सोल्व करेंगे तो 4 से कटेगा ये 7 बार, 4 से कटेगा ये 4 एकम एक, 4 दूनी आठ, एक सौ बीस, एक सौ बीस बटा सात, या अगर इसको हम सोल्व करेंगे तो सात एकम सात, पाँच बचेगा, सात ही सात ही उनपचास, एक बटा सात, यही इसका आंसर होगा अगर हमसे ओल्ड मूल्य पूछता तो। लेकिन हमसे पूछा क्या गया है, न्यू, न्यू मूल्य पूछा गया है कि नया मूल्य ज्ञात करो, तो इसका आंसर ये होगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस टाइप के क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। तो दोस्तों यदि आपने वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए और बेल आइकन पर बटन दबाना ना भूलिए। और दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।